डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है libra यानी कि तुला के आने वाले महीने यानी कि सितंबर 2022 के मासिक राशिफल के बारे में, मंथली हॉरोस्कोप के बारे में। एक सामान्य सा विश्लेषण होता है आपके जीवन के जितने भी प्रमुख एस्पेक्ट्स होते हैं, जनरल प्रेडिक्शंस, कौन-कौन से योग बन रहे हैं कुंडली में, career, business, love life, married life, investment, income, expenses, students और सेहत, इन सब पर विश्लेषण होगा। और वीडियो के अंत में एक उपाय भी बताऊंगा। राशिफल कहाँ से देखें, लग्न से देखेंगे बेटर रिजल्ट मिलेंगे। यदि आपकी राशि है तुला तो भी आप इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। शुरुआत करते हैं सितंबर 2022 के तुला के राशिफल का, मासिक राशिफल का जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। शुरुआत करते हैं जनरल प्रेडिक्शंस के साथ। लग्न को देखेंगे, लग्न में केतु हैं, अप्रैल से हैं, तो जीवन में रुकावटें आ रही होंगी, जीवन में मोक्ष की भावना आ रही होगी, संन्यास की भावना आ रही होगी, लोगों से दूर होते जा रहे होंगे, अपना साथ पसंद आ रहा होगा और लोगों का साथ थोड़ा सा अजीब सा लग रहा होगा। ये सारी चीज़ें आप ऑलरेडी महसूस कर रहे होंगे और क्योंकि अब शनि महाराज की भी दृष्टि रहेगी लग्न पर, तो ये चीज़ें और बढ़ जाएंगी। क्योंकि शनि आपके लिए योग कारक है और वक्री होकर चौथे भाव में है। चौथे भाव में बैठकर दसवें घर को भी कनेक्ट करेंगे और लग्न को भी कनेक्ट करेंगे, तो भौतिक जीवन में आगे बढ़ेंगे, करियर में आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन वहीं पे केतु और शनि का प्रभाव लग्न पर आपको लोगों से इमोशनली दूर करेगा, लोगों से कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। ऐसा लगेगा कि आप किसी को ढंग से जानते ही नहीं, कोई अपना आपका असली में अपना है ही नहीं। जो आपके अपने थे अब वो थोड़े पराये लगने लग जाएंगे। जैसा मैंने कहा, अपना साथ बहुत अच्छा लगेगा। किसी पर ज़्यादा ट्रस्ट नहीं कर पाएंगे क्योंकि हो सकता है रिसेंटली कहीं से आपको धोखा मिला हो। तो ये सारी चीज़ें आप पर एक अफेक्ट डालेंगी, आपकी मानसिकता पर, आपके इमोशनल लाइफ पर थोड़ा बहुत अफेक्ट ज़रूर डालेगी। क्योंकि शनि महाराज आपके लिए योग कारक ग्रह हैं, जैसे मैंने बताया, तो वो चौथे भाव और पंचम भाव दोनों के स्वामी हैं। चौथे भाव का स्वामित्व है, प्रॉपर्टी से संबंधित कोई प्रॉब्लम आ रही थी दूर हो सकती है, लेकिन प्रयास ज़्यादा करने पड़ेंगे। नया घर, नई प्रॉपर्टी, नई ज़मीन, इन सब चीज़ों को खरीदने के लिए अच्छा समय रहेगा। और पंचम भाव के स्वामी हैं तो अचानक से कहीं ना कहीं पे भाग्य का साथ मिलेगा, क्योंकि पंचम स्थान भी नवम से नवम है, तो एक तरह से यहाँ से भी भाग्य का साथ प्राप्त होता है। और धन कमाने की अपॉर्चुनिटीज़ भी आएंगी, लेकिन घर में माहौल अच्छा नहीं रहेगा। घर में थोड़ा कलह का माहौल, घर में थोड़ा उच्चाट सा माहौल रहेगा, बातचीत करने का मन ही नहीं करेगा।
ये महीना है जहाँ पे आपको अपनी हॉबीज़ ढूंढनी है, ये महीना है जहाँ पे आपको अपने बारे में सोचना है, दूसरों के बारे में सोचना कम करना है। आपकी नंबर वन, वन प्रायोरिटी अपने लाइफ में इस महीने आप खुद होने चाहिए, कोई और नहीं। अपने आप को बेटर कीजिए, अपने आप को आगे बढ़ाइए। हो सकता है इस महीने कुछ ऐसा हो जो आपको एकदम जगा दे, एकदम झंझोड़ के रख दे आपको, और आपको पता चल जाएगा कि हाँ, जीवन को ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए, फॉर ग्रांटेड जीवन को नहीं लेना चाहिए। कुछ नहीं पता कल क्या होगा। जो इससे पहले आप जीवन को फॉर ग्रांटेड लेके चल रहे थे, उस भावना में अब कमी आएगी। कमिटमेंट उन्हीं व्यक्तियों को दीजिएगा या वही कमिटमेंट्स कीजिएगा जो आप पूरी कर सकते हैं। किसी को केवल मात्र खुश करने के लिए कोई कमिटमेंट मत कीजिएगा। कहीं ना कहीं रिकग्निशन प्राप्त हो सकती है, कहीं ना कहीं मान सम्मान इस महीने प्राप्त हो सकता है, कहीं ना कहीं अच्छे कार्यों के लिए आपको कुछ ना कुछ अच्छा प्राप्त इस महीने हो सकता है। दो तीन नकारात्मक पॉइंट्स का ध्यान रखना है। अपने से बड़ों से गलत तरीके से बात नहीं करनी, वो आपके कार्यक्षेत्र में हो या आपके घर में। अपनी इच्छाओं पर कंट्रोल करना है, क्योंकि इच्छाएँ अचानक से कभी-कभी बढ़ जाएंगी और उस वेग में कुछ गलत कर सकते हैं। और कहीं-कहीं पे इमेच्योरिटी भी आपके अंदर आएगी। कोई भी पर्सनल लाइफ या फाइनेंशियल चीज़ों से जुड़ा डिसीजन इमेच्योरिटी के साथ मत लें। जहाँ पे कंफ्यूजन है किसी से पूछ लें। महीने के शुरुआती दस दिन काफ़ी लॉजिकल रहेंगे और अपनी चीज़ों को, अपने काम को, अपने लाइफ को ऑर्गेनाइज करने का आप कोशिश करेंगे। जो महीने के बीच के दस दिन हैं, यहाँ पर कुछ पुरानी बातें अचानक से याद आएंगी जो थोड़ा सा परेशान करेंगी। जो महीने के अंतिम दस दिन है, यहाँ पे भाग्य का साथ आपको अवश्य प्राप्त होगा। चलते हैं करियर की तरफ। जो लोग जॉब करते हैं उनकी बात करते हैं। दसवें स्थान को देखा जाता है, वहाँ पर शनि देव की दृष्टि रहेगी और शनि देव क्योंकि आपके लिए योग कारक ग्रह हैं और वक्री भी हैं और स्ट्रांग है, वहाँ पर बृहस्पति की भी दृष्टि है और बृहस्पति छठे स्थान में है, अपनी राशि में है, विपरीत राजयोग बना रहे हैं और वो भी वक्री हैं। यानी कि ये महीना कार्य क्षेत्र में बदलाव आएंगे, ऑलरेडी शायद आ रहे होंगे और इस महीने भी वो सकारात्मकता की तरफ बदलाव आपको लेके जाएंगे। एक्टिव रहेगा ये महीना, हेक्टिक रहेगा ये महीना, कार्य का भार थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा, लेकिन ओवरऑल ये महीना आपको कुछ ना कुछ अच्छा अपने कार्य क्षेत्र के संबंध में देके जाएगा। क्योंकि आपके लग्न में इस समय केतु हैं तो कभी-कभी डिटैचमेंट की फीलिंग्स आ सकती है अपने कार्य क्षेत्र से, काम करने का मन नहीं करेगा, जॉब छोड़ने का भी मन बार-बार आ सकता है, लेकिन उसको अपने ऊपर ज़्यादा हावी मत होने दीजिएगा। ओवरऑल आपके लिए ये जो महीना है कार्य क्षेत्र के हिसाब से अच्छा ही दिख रहा है। कुछ रुकावटें जो बहुत समय से आ रही थी आपके कार्य क्षेत्र में वो दूर हो सकती हैं, लेकिन क्योंकि शनि देव चौथे घर से देख रहे हैं और वक्री होकर, तो करियर सेटिस्फैक्शन की थोड़ी बहुत कमी इस महीने आपको रहेगी।
इस महीने में ज़्यादा लोगों से उलझना नहीं है और यदि किसी से कुछ कहा सुनी हो भी गई थी तो उस चीज़ को सुलझा लीजिएगा, क्योंकि ऑफिस में बहुत लंबा समय व्यतीत करते हैं, वहाँ पर ये चीज़ें बहुत परेशान करती हैं। अगर कहीं पे गलती होती है तो उसको मान लीजिएगा, क्योंकि ऐसा हो सकता है इस महीने आपसे कोई गलती हो, आप उसको छुपाने का प्रयास करें और उस छुपाने के प्रयास में और बड़ी गलती कर देंगे। तो अगर कहीं गलती होती है, सब ह्यूमंस हैं, मानव हैं, सबसे गलतियां होती हैं, तो उसको एक्सेप्ट कर लीजिएगा। आपको अपने प्लस पॉइंट्स ढूंढने हैं, दूसरों के नेगेटिव पॉइंट्स नहीं निकालने। बहुत ध्यान दीजिएगा इस पॉइंट पर। इसके साथ ही आपको अपना फोकस रखना है। अगर आगे बढ़ना चाहते हैं, इस महीने अपॉर्चुनिटीज़ तो आएंगी, लेकिन फोकस यदि नहीं रहा तो उस अपॉर्चुनिटी का कोई फ़ायदा नहीं होगा। अपने कार्य क्षेत्र में अपनी मैनेजमेंट से, अपने कलीग से संबंध थोड़े सुधारने पर जोर दीजिएगा। दो तीन नकारात्मक पॉइंट्स हैं, जैसा मैंने अभी अभी कहा, यदि आपके संबंध अच्छे नहीं रहे तो शायद कोई मुश्किल टाइम आए उसमें आपको साथ ना मिले, इस पे काम कीजिएगा। आपको धोखा ज़रूर मिल सकता है, स्पेशली उस व्यक्ति से जिस पे आप बहुत ट्रस्ट करते हैं। तो संबंध अच्छे करना और अति विश्वास किसी पे करना, किसी पे डिपेंडेंट हो जाना, दोनों में बहुत फ़र्क होता है। इन दोनों चीज़ें के फ़र्क को समझने की कोशिश कीजिएगा। इसके साथ ही जितना हो सके अपनी वाणी पर कंट्रोल कीजिएगा। कोई भी ऐसे शब्द मत बोलिएगा जो किसी को चुभ सकते हैं। जो महीने के शुरुआती दस दिन है, थोड़ा अपने आप में रहिएगा, अपने कार्य पे फोकस कीजिएगा, किसी के कार्य में इन्वॉल्व मत होइएगा। महीने के बीच के दस दिन आपके लिए बहुत मुश्किल, मुश्किल तो नहीं कहूँगा, बहुत हेक्टिक रहने वाले हैं। कार्य का भार थोड़ा ज़्यादा होगा। जो महीने के अंतिम दस दिन हैं, इसमें कहीं ना कहीं से आपको सपोर्ट मिल सकता है और जिस तरह का करियर आप चाहते हैं उस डायरेक्शन में आप थोड़ा बहुत बढ़ सकते हैं। यदि आप किसी भी स्किल से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, कम्युनिकेशन से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं या फिर फूड इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं तो महीना अच्छा है। चलते हैं बिजनेस की तरफ। जो लोग बिजनेस करते हैं ये महीना अच्छा ही दिख रहा है, क्योंकि सप्तम स्थान में राहु हैं तो नई अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास अपने बिजनेस में आई ही होंगी। और इसके साथ ही जो लोग देश से बाहर से संबंधित कुछ भी बिजनेस करते हैं, कुछ भी इन्वॉल्वमेंट है फॉरेन का, तो उनके लिए तो ये महीना बहुत अच्छा दिख ही रहा है, क्योंकि राहु का प्लेसमेंट सप्तम स्थान में बताता है कि फॉरेन इन्वॉल्वमेंट होगा और यदि ऐसा होता है तो चीज़ें आपके पक्ष में ही जाएंगी। चेंजेस काफ़ी आ रहे होंगे और उनमें से कई चेंजेस आपके पक्ष में ही होंगे, आपके फेवर में ही होंगे। लेकिन हाँ, राहु हैं तो कभी-कभी धोखा भी मिल सकता है। कभी-कभी कोई ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में, आपके बिजनेस के संबंध में कह रहा हूँ, आ सकता है जिसने एक मुखौटा पहना हुआ हो आपको इम्प्रेस करने के लिए और बाद में आपको कोई नुकसान देकर चले जाए, तो थोड़ा सा बच के भी रहिएगा। सप्तम स्थान के जो स्वामी हैं वो मंगल बनते हैं और मंगल की दृष्टि आठवें घर में बैठकर धन स्थान पे है, यानी कि पैसा तो आएगा लेकिन अचानक से आएगा, कंटिन्यूटी के साथ पैसा इस महीने नहीं आ पाएगा। जो शायद आप चाहें कि हाँ पैसा एक स्टैंडर्ड वे में आए, कंटिन्यूटी के साथ आए, लेकिन उसमें थोड़ी कमी रहेगी। पैसा तो आएगा लेकिन कभी अचानक से आ गया फिर रुक गया, फिर अचानक से आ गया फिर रुक गया। थोड़ा सा नुकसान भी हो सकता है क्योंकि अष्टम में है मंगल, तो ऐसी चीज़ों पर नुकसान या ऐसी चीज़ों पर खर्चा हो जाएगा जिसके बारे में शायद आप तैयार नहीं थे। ओवरऑल ये महीना है कुछ अलग करने का, अपने बिजनेस में कुछ अलग ट्राई कीजिएगा, मार्केट ट्रेंड्स को समझिएगा, मार्केट किस डायरेक्शन में जा रहा है इस चीज़ को समझिएगा। अगर कोई सपना आपने देखा था अपने बिजनेस को लेकर, कोई प्लान बनाया था, तो उस प्लान को पूरा करने का महीना है ये। महीना ओवरऑल अच्छा है, लेकिन अपनी डिस्ट्रैक्शंस पर काबू पाना पड़ेगा। अगर अपनी डिस्ट्रैक्शंस पर काबू नहीं पा पाए तो ये महीना अच्छा होने के बजाय 360 डिग्री टर्न लेकर आपके लिए नेगेटिव हो सकता है। आपको अपनी इनसिक्योरिटीज़ पर काबू पाना है और आपने को अपने आप को भी समझना है। आपको ये समझना है कि आपके प्लस पॉइंट्स क्या हैं और आपके नेगेटिव पॉइंट्स क्या हैं। नेगेटिव पॉइंट्स को थोड़ा गौर से समझना है। ऐसा लग रहा है मुझे कि अचानक से भाग्य का साथ आपको अपने बिजनेस में अवश्य प्राप्त होगा, क्योंकि भाग्य स्थान के स्वामी इस पूरे महीने उच्च के भी रहेंगे, वक्री भी रहेंगे और विपरीत राजयोग भी बनाएंगे। और क्योंकि वो आपके लिए बारहवें स्थान में बैठे हैं, तो जैसा मैंने कहा फॉरेन इन्वॉल्वमेंट है यदि आपका अपने बिजनेस में, तो ये महीना बहुत अच्छा जाएगा। दो तीन नकारात्मक पॉइंट्स का ध्यान रखना है। कोई भी अपॉर्चुनिटी को छोटा नहीं समझना। हो सकता है जो अपॉर्चुनिटी आपको अभी छोटी लग रही है आगे चलकर बहुत बड़ी हो जाए, तो किसी भी चीज़ को छोटा, किसी भी अपॉर्चुनिटी को छोटा नहीं समझना। थोड़े से इम्पल्सिव रहेंगे क्योंकि राहु का प्रभाव रहेगा अपने बिजनेस के मामलों में और वो नकारात्मक प्रभाव देगा। इसके साथ ही छोटी-छोटी चीज़ों में भी कई बार खो जाएंगे, पेटी इश्यूज जिनको कहते हैं, और उसके कारण भी आपके बिजनेस में कुछ नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। महीने के जो शुरुआती 10 दिन है इसमें यात्रा करनी पड़ सकती है जो सुखद रहेगी। महीने के जो बीच के 10 दिन हैं अपनी इंटेलिजेंस का प्रयोग कर कर कुछ अच्छा प्राप्त कर सकते हैं। और जो महीने के अंतिम 10 दिन हैं यहाँ पर आपका बिजनेस अचानक से एक रफ्तार पकड़ेगा और उसमें तेजी आ जाएगी। यदि आप tourism, travel, hospitality, entertainment, event management और शादियों से संबंधित कुछ भी बिजनेस करते हैं तो महीना लाभकारी है। बात करते हैं इनकम की, इन्वेस्टमेंट की, एक्सपेंसेस की। सबसे पहले इन्वेस्टमेंट की बात कर लेते हैं। जो महीने के शुरुआती 10 दिन है जल्दबाजी में मत कीजिएगा, थोड़ी बहुत अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी लेकिन आपको बहुत सब्र दिखाना होगा, धैर्य दिखाना होगा। जो महीने के बीच के 10 दिन है यहाँ पर अच्छी अपॉर्चुनिटी आएगी और ये समय बहुत अच्छा रहेगा इन्वेस्टमेंट के लिए।
थोड़ा सा इसमें अपने इन्वेस्टमेंट के तौर तरीकों में बदलाव भी ला सकते हैं। जो महीने के अंतिम दस दिन हैं, इस पर यदि आप किसी एजेंट के थ्रू करते हैं या किसी के थ्रू करते हैं तो अपनी कम्युनिकेशन पे ध्यान दीजिएगा। जो भी आप उनसे बात कर रहे हैं वो आपको समझ आनी चाहिए और जो भी आप उनसे एक्सपेक्ट करते हैं वो भी आपको समझ आना चाहिए। ये अगर हो गया, कम्युनिकेशन अच्छी रही तो आपके लिए इन्वेस्टमेंट के लिए जो महीने के अंतिम दस दिन हैं वो भी अच्छे रहेंगे। इनकम की बात करते हैं। धन स्थान के स्वामी है मंगल, वो आठवें घर में रहेंगे और धन स्थान को देखेंगे। मैं कई बार बता चुका हूँ, ये एक सूत्र होता है ज्योतिष का, जब भी किसी भाव का स्वामी अपने भाव को देखता है तो उसको स्ट्रांग करता है। तो मंगल की दृष्टि अपने भाव पे है, पैसा आएगा क्योंकि अष्टम में है, अचानक से आएगा। लाभ स्थान में लाभ स्थान के स्वामी है तो ये भी अच्छा है, यानी कि सूर्य देवता। और मंगल के, मंगल जो कि धन स्थान के स्वामी है वो लाभ स्थान को देखेंगे अपनी चौथी दृष्टि से, यानी कि इस महीने पैसा तो अचानक से आएगा और काफ़ी सारा आ सकता है। जिनके पास अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं एक्स्ट्रा पैसा कमाने की, उनके लिए महीना लाभप्रद है। खर्चों की बात करते हैं। महीने के शुरुआती दस दिनों में आपको किसी टेक्नोलॉजी से संबंधित चीज़ पर खर्चा करना पड़ेगा और अपने लाइफस्टाइल को मेंटेन करने के लिए ज़्यादा खर्चा करना पड़ेगा। ऐसा भी दिख रहा है कि आपको शेयर मार्केट में भी अचानक से कुछ पैसा लगाना पड़ेगा, या फिर अगर स्पेकुलेशन से जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं तो वहाँ पर पैसा थोड़ा ज़्यादा लगाना पड़ेगा किसी कार्यवश। वो नुकसान तो नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ आपका कैश कम होगा तो वहाँ पर पैसा जाता हुआ दिख रहा है। इसके साथ ही एजुकेशन से जुड़ा कुछ चीज़ पर आपको पैसा लगाना पड़ेगा, पैसा खर्च करना पड़ेगा और अपने बच्चों पर भी आपको पैसा खर्च करना पड़ सकता है। एंटरटेनमेंट की चीज़ों पर भी पैसा खर्च करेंगे। जो महीने के बीच के दस दिन हैं, इसमें दोबारा यही दिख रहा है कि कुछ ना कुछ एंटरटेनमेंट से संबंधित अपने आप को खुश करने के लिए या अपनी फैमिली को खुश करने के लिए कुछ ना कुछ एंटरटेनमेंट के चीज़ों पर आप खर्चा ज़्यादा करेंगे। और प्रॉपर्टी पर भी कुछ खर्चा आपका, या तो प्रॉपर्टी खरीदेंगे या प्रॉपर्टी से संबंधित कुछ खर्चा करेंगे आप महीने के बीच के भाग में। जो महीने का अंतिम भाग है, इसमें यात्राएँ अचानक से करनी पड़ेगी। यदि देश से बाहर जाना चाहते थे तो उसके संबंध में चीज़ें आगे बढ़ेंगी और उस पर कुछ खर्चा होगा। और इसके साथ ही धर्म से संबंधित चीज़ों पर और फिर से यात्राओं पर ही दिख रहा है, और अपने भाई बहनों पर भी थोड़ा खर्चा होगा और अपने बिजनेस को और आगे बढ़ाने पर या अपने कार्य क्षेत्र को और आगे बढ़ाने पर भी थोड़ा सा खर्चा आपका महीने के अंतिम भाग में हो सकता है। चलते हैं love life की तरफ। सबसे पहले नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की बात करेंगे। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के लिए मिला जुला सा महीना दिख रहा है। महीने के शुरुआत में लगेगा कि हाँ दोबारा चीज़ें ठीक हो सकती है, कुछ संभावनाएं जागेंगी, कुछ उम्मीदें जागेंगी, लेकिन जैसे जैसे महीना आगे बढ़ेगा थोड़ी वो उम्मीदें कम होती रहेंगी और नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन शायद बनी रहेगी।
जहाँ तक नए रिलेशनशिप की बात है, देखिए चीज़ें आगे बढ़ सकती है, लेकिन वाणी पर कंट्रोल कीजिएगा और थोड़ा संयम बना के रखिएगा, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि महीने के शुरुआती दस दिनों में चीज़ें आपके फेवर में जा सकती है, लेकिन उसके बाद चीज़ें आपके विरुद्ध जा सकती हैं। बैलेंस एक खो जाएगा और जब बात करेंगे तो अपने आप को व्यक्त नहीं कर पाएंगे। तो यदि रिलेशनशिप स्टार्ट करना है, आपको अप्रोच करना है, तो महीने के शुरुआती भाग में ही कर लीजिएगा, उसके बाद थोड़ा सा दूर रहिएगा, क्योंकि शायद बनती बनती बात बिगड़ जाए। जो शायद अगले महीनों में, आने वाले महीनों में रिलेशनशिप स्टार्ट होना हो, वो भी शायद ना हो पाए, इसलिए महीने के शुरुआती दस दिन में ही अप्रोच कीजिएगा। बात करते हैं जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं। देखिए पंचम स्थान को देखना होता है और पंचम स्थान के दोनों और शनि और बृहस्पति हैं और दोनों ही वक्री हैं, मतलब कि इस महीने रिलेशनशिप पर बहुत काम करना होगा। शुक्र की दृष्टि है, ये अच्छा है, लेकिन सूर्य की भी है, ये बुरा है। कभी-कभी बहुत अच्छा लगेगा, कभी-कभी एकदम उसके अपोजिट लगेगा, यानी कि स्थिरता की कमी रहेगी आपके रिलेशनशिप में। जो भी हो विश्वास बना के रखना है, विश्वास की कमी नहीं होनी चाहिए रिलेशनशिप में। कभी-कभी ऐसी सिचुएशन आएगी जहाँ पे आपको लगेगा कि रिलेशनशिप किसी काम का नहीं है, इसको ख़त्म कर दो। वहीं पे आपको धैर्य बना के रखना है। आपको एक ओपननेस लानी है अपने रिलेशनशिप में। जो बातें छुपाते हैं आप अपने तौर पर देखिएगा, हो सकता है आपके पार्टनर भी ये करते हों, वो ओपननेस लाने की शुरुआत आपको करनी होगी। बातें छुपाना कम कीजिए, बंद कीजिए और अपने रिलेशनशिप के फ्यूचर के बारे में सोचिए कि क्या फ्यूचर है इस रिलेशनशिप का। आपको थोड़ी इंटेंसिटी, थोड़ी ऊर्जा को सकारात्मक करना होगा अपने दोनों के बीच में। दो तीन नकारात्मक पॉइंट्स हैं। अचानक से बहुत झगड़े होंगे। जब भी झगड़े हों उसमें अपनी फैमिली को, अपने फ्रेंड्स को इन्वॉल्व मत कीजिएगा, मतलब कि उनकी बातें मत शुरू कर दीजिएगा कि तुम्हारे दोस्त ऐसे, तुम्हारे दोस्त ऐसे, तुम्हारे घर वाले ऐसे। ये हुआ तो चीज़ें बहुत बिगड़ जाएंगी। अपने बाकी चीज़ों पर ध्यान देते हुए शायद आप अपने पार्टनर पर ध्यान ना दे पाएँ। हो सकता है करियर में, स्टडीज़ में, किसी में भी बहुत लिप्त हो। इससे भी थोड़ा आपको बचना है। आपको पूरा ध्यान अपने पार्टनर को देना होगा जितना वो डिज़र्व करते हैं। अगर आप रिलेशनशिप में हैं तो वो आपकी अटेंशन डिज़र्व करते हैं। इसके साथ ही अचानक से कोई नया, कुछ नई चीज़ मत कीजिएगा, वो भी रिलेशनशिप में नकारात्मक प्रभाव देकर जा सकती है। जो महीने के शुरुआती दस दिन है इसमें चीज़ें थोड़ी अनिश्चित रहेंगी, लेकिन यात्रा शायद आप कर पाएंगे अपने पार्टनर के साथ। जो महीने के बीच के दस दिन हैं यहाँ पे चीज़ें स्थिर होंगी तो कभी अस्थिर होंगी, लेकिन रोमांस बना रहेगा। जो महीने के अंतिम दस दिन हैं, यदि आपने धैर्य बना के रखा महीने के शुरू के बीस दिन, तो यहाँ पे रिलेशनशिप एक नई डायरेक्शन में स्थिरता के साथ आगे बढ़ सकता है। चलते हैं मैरिड लाइफ की तरफ। जहाँ तक मैरिड लाइफ की बात है, महीना मिला जुला सा रहेगा। सप्तम में राहु है, अट्रैक्शन बना रहेगा, लेकिन क्योंकि सप्तम के स्वामी मंगल अष्टम में चले गए हैं, अष्टम में रहेंगे, एक तरह का मांगलिक दोष है, मंगल दोष है, तो मिला जुला सा महीना रहेगा। शब्दों पर बहुत कंट्रोल करना पड़ेगा, शब्दों का चयन बहुत सावधानी से करना पड़ेगा। गुस्सा रहेगा दोनों ही साइड से, आपकी साइड से थोड़ा ज़्यादा, और ये चीज़ मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स आपको देके जा सकती है। शुक्र जो कि ग्यारहवें स्थान में रहेंगे, यानी कि काम त्रिकोण में, सप्तम से पंचम में चौबीस तारीख तक, तो यहाँ तक चीज़ें तब भी ठीक रहेंगी। चौबीस तारीख को शुक्र जब बारहवें में चले जाएंगे तो यहाँ पर थोड़ी मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम आ सकती है। भले ही शुक्र भौतिक जीवन में इस समय आपको कुछ अच्छा दे जाए, लेकिन मैरिड लाइफ में महीने के जो अंतिम सात आठ दिन हैं वो थोड़े प्रॉब्लमेटिक हो सकते हैं। इस महीने में आपको अपने पार्टनर, अपने लाइफ पार्टनर का ध्यान रखना है। भले ही कैसी भी चीज़ें हों, थोड़ी बहस हो, आपको उनका ध्यान रखना है, क्योंकि शायद इस चीज़ की उनको ज़रूरत पड़े। आपको कोशिश करनी है कि एक हंसमुख माहौल बना के रखें। सीरियस चीज़ें भी, नकारात्मक चीज़ें भी कभी-कभी हंसी मजाक से सुलझ जाती हैं। इस चीज़ पर फोकस कीजिएगा। अच्छे टाइम को याद कीजिएगा, अच्छे पॉइंट्स को गिनिएगा अपने लाइफ पार्टनर के। हर इंसान में बहुत खूबियाँ होती हैं, बस देखने वाली नज़र चाहिए होती है। आपको कोशिश करनी है कि छोटी-छोटी बातों पे आर्गूमेंट्स ना हो, पेटी इश्यूज़ पर कोई बहस आपकी ना हो, क्योंकि वो छोटी-छोटी बातें ही आगे चलकर बड़ा रूप ले सकती है। और अगर आपसे कोई गलती होती है तो उसको भी एक्सेप्ट करने की क्षमता रखिएगा। दो तीन नकारात्मक पॉइंट्स हैं। जल्दबाजी में कुछ ऐसा कर देंगे, जल्दबाजी में कुछ ऐसा कह देंगे जो बहुत नकारात्मक प्रभाव देगा, बच के रहिएगा। कभी-कभी आपका ध्यान भी भटक सकता है मैरिड लाइफ में, ये तो ऑब्वियसली एक गलत चीज़ है और इसका नकारात्मक प्रभाव मिलेगा। और इसके साथ ही अपनी मैरिड लाइफ को लेकर कभी-कभी बहुत नेगेटिव हो जाएंगे और इसका भी एक नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, इस पर ध्यान दीजिएगा। जहाँ तक महीने के शुरुआती दस दिन की बात है, यहाँ पर बहुत कंफ्यूज रहेंगे मैरिड लाइफ को लेकर। महीने के जो बीच के दस दिन हैं यहाँ पर चीज़ें थोड़ी बेटर हो सकती हैं। महीने के अंतिम दस दिन यहाँ पे आप बहुत डोमिनेट करने की कोशिश करेंगे और ये जो डोमिनेशन है ये आपके मैरिड लाइफ पर नकारात्मक प्रभाव देके जाएगा। चलते हैं स्टूडेंट्स की तरफ। पहले बात करेंगे आप एग्ज़ाम्स के बारे में। यदि आपका एग्ज़ाम महीने के शुरुआती दस दिन में है, समय तो ठीक रहेगा, लेकिन शॉर्टकट्स आप पर बहुत भारी पड़ेंगे। कोई भी शॉर्टकट मत लीजिएगा। जो महीने के बीच के दस दिन हैं यहाँ पे स्टेबल रहेंगे आप, तो एग्ज़ाम में भी अच्छा ही दिख रहा है। महीने के अंतिम दस दिन अच्छे नहीं रहेंगे, यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। यहाँ पर तो ध्यान नहीं लगेगा और अपने ऊपर कॉन्फिडेंस भी कम रहेगा। पंचम भाव को देखा जाता है स्टूडेंट्स के लिए, वहाँ पर सूर्य की दृष्टि, शुक्र की दृष्टि रहेगी और पंचम भाव के स्वामी हैं शनिदेव जो वक्री रहेंगे, तो मिला जुला सा महीना रहेगा। एक चीज़ है, पंचम भाव शनि और बृहस्पति दोनों द्वारा घिरा हुआ है, तो मेहनत तो बहुत होगी, इस मेहनत के परिणाम भी आपको मिलेंगे लेकिन थोड़ी देर से। लेकिन बिजी जाने वाला है स्टूडेंट्स के लिए ये महीना। जो हायर स्टडीज़ करते हैं उनके लिए महीना ठीक ठाक है, थोड़ा सा रुकावट आ सकती है। जो स्टूडेंट्स देश से बाहर जाना चाहते हैं उनके लिए महीना बहुत अच्छा है। अचानक से आपके जो भी कार्य अटक रहे थे, वो वीज़ा से संबंधित हो, इमिग्रेशन से संबंधित हो, वो कार्य आपके बन सकते हैं। ये जो महीना है इसमें आपको थोड़ा सा क्रिएटिव होना पड़ेगा, आपको अपनी प्रॉब्लम्स का कुछ अलग सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा। उसी तरह से, उसी तरीकों से, उन्हीं तरीकों से अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश करते रहे तो प्रॉब्लम्स कभी सॉल्व नहीं होंगी। थोड़ा सा एंटरटेनमेंट की तरफ भी जाइएगा। मैं ये नहीं कहता कि तीस के तीस दिन आप कुछ एंटरटेनमेंट से संबंधित करते रहे, लेकिन बीच बीच में एक ब्रेक ले लिया कीजिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। थोड़ा सा एंजॉयमेंट भी इस महीने अपने व्यक्तित्व में, अपने स्टडी लाइफ में लाइएगा। और सब कुछ अपने फ्रेंड से शेयर मत कीजिएगा, जहाँ तक स्टडीज़ की बातें कह रहा हूँ। अगर आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम दे रहे हैं तो ये समझ लीजिए कि भले ही आपका कोई दोस्त हो, वो आपका एक कॉम्पिटिटर ही है। पॉइंट पॉइंट से कितना डिफरेंस आ जाता है। तो सारी चीज़ें शेयर मत कीजिए। मैं ग्रुप स्टडीज़ के लिए मना नहीं कर रहा, लेकिन अपने हर चीज़, हर पढ़ने का तरीका शेयर मत कीजिएगा। दो तीन नकारात्मक पॉइंट्स हैं, अगर धैर्य नहीं दिखाया तो महीना बहुत भारी पड़ेगा। कोई भी निर्णय लेना है, हर चीज़ एनालाइज करके लेना है। अगर एनालाइज नहीं किया तो भी प्रॉब्लम होगी और कम्युनिकेशन गैप भी आपको कुछ प्रॉब्लमेटिक चीज़ें देके जा सकते हैं। महीने के शुरुआती भाग में घर की बहुत याद आएगी। जो लोग घर से दूर रहकर स्टडी करते हैं होम सिक फील करेंगे। महीने के जो बीच के दस दिन है बहुत अच्छे रहेंगे, कई कार्य पूरे होंगे। महीने के अंतिम दस दिन यदि आपका गवर्नमेंट से कुछ कार्य टकराता हो पूरा हो सकता है। बात करते हैं सेहत की। लग्न में केतु रहेंगे, लग्न पर वक्री शनि का प्रभाव रहेगा। सेहत थोड़ी सी डामाडोल हो सकती है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। केतु का प्रभाव धीरे धीरे कर कर कम होता जाएगा, लेकिन फिर भी केतु है लग्न में, वो एक रोग कारक ग्रह है, तो सेहत का ध्यान देना है। महीने के शुरुआती दस दिनों में आपको वायु रोग, वात रोग, गले की प्रॉब्लम, वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम, कफ रोग तंग करेंगे। महीने के बीच के दस दिन में ऊर्जा थोड़ी बेटर रहेगी, थोड़ी सी हीलिंग हो सकती है, कोई प्रॉब्लम आ रही थी उससे रिकवर थोड़ा बहुत हो सकते हैं, लेकिन एंग्जाइटी की प्रॉब्लम, स्लीप डिसऑर्डर की प्रॉब्लम, पैरों से संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी और थोड़ी सेंसिटिविटी आपके पूरी बॉडी में ज़्यादा रहेगी। जो महीने के अंतिम दस दिन है इसमें फिर से कफ रोग, वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम दिख रही है। कफ रोग थोड़ा ज़्यादा तंग करेंगे, ज़्यादा हैवी खाना खाने को खाने से अपने आप को रोकें महीने के अंतिम भाग में। अब बात करते हैं उपाय की। आपको महीने की शुरुआत में ही किसी भी शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग पर कोई भी सफ़ेद फूल अर्पण करने हैं और शिवलिंग का दूध से अभिषेक करना है और वहीं बैठकर आपको शिव पंचाक्षर स्तोत्र एक बार सुनना है या उसका पाठ करना है, अगर स्वर के साथ, उच्चारण के साथ पाठ कर सकते हैं तो। फिर उसी मंदिर में आपको चावल और दूध का दान दे के आना है और घर में आके आपको लक्ष्मी चालीसा का छः बार पाठ करना है। ये उपाय कर लीजिएगा, आपके लिए महीना अच्छा जाएगा। आशा करता हूँ वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।